गुरु गोविंद दोऊ खड़े काके लागू पाई, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताई। जी हाँ, हमारे गुरु हमारे शिक्षक हमारे मार्गदर्शक होते हैं और आज एक ऐसी ही शख्सियत से श्रोताओं हम आपको मिलवा रहे हैं। ये हैं राजकीय इंटर कॉलेज देहरादून के भौतिक विज्ञान विभाग के प्रवक्ता श्री rameshbadoni prasad। इनके बारे में हम आपको बता दें श्रोताओं, इन्हें कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया है। तो लीजिए सुनिए इनसे ये बातचीत। सर, सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं कार्यक्रम नमस्कार देहरादून में।
धन्यवाद मैम, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, डिजिटल टेक्नोलॉजी का उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में कैसे उसका उपयोग किया जा सकता है?
मैम, ये प्रश्न बहुत विस्तृत है और इसका उत्तर कुछ लाइनों में देना बहुत मुश्किल होगा, आ, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि 21वीं सदी के भारत में या विश्व के जो आयाम है उसमें डिजिटल टेक्नोलॉजी का उपयोग क्लासरूम में या कक्षा का शिक्षण में या आप कह लीजिए शिक्षा जगत में बहुत अच्छे से किया जा रहा है और इसका उपभोग करना हम सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। बिना टेक्नोलॉजी के हम क्लासरूम को रोचक नहीं बना सकते, ऐसा अनुमान आज भी लगाया जा सकता है। और क्योंकि मैं एक कक्षा कक्ष शिक्षण का अध्यापक हूँ तो मेरा अनुभव यह है कि जितना रोचक तरीके से आप अपना लेसन प्लान को बनाना चाहते हैं, टीचिंग प्लान को क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी साथ में लेनी चाहिए। और डिजिटल टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन क्लासरूम टीचिंग में इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि इससे जो five E based lesson plan होते हैं, जिसमें कि बच्चा एंगेज हो और उसकी जिज्ञासा बढ़े, रोचकता बढ़े, तभी ये संभव हो सकता है जब हम किसी भी संबोध को पढ़ाने के लिए जो वेब टेक्नोलॉजी है, डिजिटल टेक्नोलॉजी है, उसका समावेश करें। तो उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में सरकारों ने या हमारे जो शिक्षक समाज है उसने बहुत प्रयास किए हैं। पिछले 2-3 वर्षों में कोविड के बाद इस टेक्नोलॉजी का काफ़ी प्रयोग भी हो रहा है, लेकिन अभी भी हम ये कह सकते हैं कि इसका आंशिक रूप से प्रयोग हो रहा है और इसके पीछे कई सारे कारण हैं, जिसमें कि जो मुख्य कारण है वो हमारे शिक्षकों का पूर्ण रूप से दक्ष न होना है।
हम अपनी कक्षा शिक्षण के लिए ऐसे कौन से डिजिटल कंटेंट्स बना सकते हैं सर कि जिससे कि उत्तराखंड के हर जिले या हर कोने तक शिक्षा पहुंचाई जा सके?
ये बहुत अच्छा प्रश्न है मैम। हमारे पास रिसोर्सेज की बहुत कमी है। रिसोर्सेज का मतलब है हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, हमारे पास जो हार्डवेयर्स हैं, सॉफ्टवेयर्स हैं, उनकी कमी है, और इससे बड़ी कमी जो दक्ष शिक्षक हैं उनकी कमी है। यानी हमारे पास टेक्नोलॉजी अगर हम किसी तरह से जुटा भी लेते हैं तो टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए हमारे पास शिक्षकों की ट्रेनिंग ज़रूरी है। उसके लिए हमें एक ढांचा तैयार करना होगा। और फिर जो बात आ रही है कि हम उत्तराखंड के हर उस कोने में डिजिटल टेक्नोलॉजी को पहुंचा दें जहां पर बच्चों के लिए रोचकता भरे लेसन्स हों और वो सीखें, तो उसके लिए यह ज़रूरी है कि हर शिक्षक पहले टेक्नोलॉजी को सीखे और फिर एविडेंस बेस्ड टेक्नोलॉजी का यूज़ क्लासरूम में करना जाने। मेरा मतलब यह है कि अगर मैं भौतिक विज्ञान का शिक्षक हूँ तो एक भौतिक विज्ञान के शिक्षक को आज इस तरह से अपने क्लासरूम में टीचिंग प्लान लेके जाना चाहिए कि बच्चे को रियलिटी में अपने उस संबोध को सीखने का मौका मिले। और उसके लिए हम augmented reality, virtual reality based जो है लेसन प्लान बना सकते हैं, या हम ऐसे सिमुलेशन इंटरैक्टिव गेम तैयार कर सकते हैं, या हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड टूल को यूज़ कर सकते हैं जिसमें कि बच्चे उस संबोध को आसानी से समझ जाएं और उनके अंदर जिज्ञासा पैदा हो, ताकि वो किसी अनुसंधान में उनकी जिज्ञासा बढ़े, रिसर्च में उनकी जिज्ञासा बढ़े और उनके अंदर हर समय इंक्वायरी क्वेश्चन हो और उन इंक्वायरी क्वेश्चंस को एड्रेस करने के लिए शिक्षक के पास इतनी दक्षता होनी चाहिए कि बच्चे को टीचर के साथ समन्वयन करने में मज़ा आए। तो क्लासरूम में जब तक रोचकता नहीं होगी, बच्चों का एंगेजमेंट नहीं होगा, तब तक उत्तराखंड के हर कोने में, हर जिले में हम कहाँ तक शिक्षा पहुंचा पाएंगे, यह एक सपना हो सकता है। लेकिन यदि हम डिजिटल टेक्नोलॉजी को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो मुझे लगता है कि बहुत आसान होगा और बहुत ज़रूरी भी होगा कि हम हर कोने में इस मॉडल को लेके जाएं कि हमारे क्लासरूम किस तरह से हों और हम किन किन रिसोर्सेज का भरपूर उपयोग करें। किन किन से मेरा मतलब है, हम बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी का यूज़ ना करते हुए भी ऐसे टूल को यूज़ कर सकते हैं जो किसी विशेष विषय को पढ़ाने के लिए ज़रूरी है। तो जैसे कि मैं अभी भी आपसे कह रहा हूँ कि सिमुलेशन बेस्ड टेक्नोलॉजी हो गया, एआर हो गया, एआई हो गया और वीआर हो गया, ये कुछ टेक्नोलॉजी ऐसी हैं जिनका हम अच्छे से उपभोग करते हुए क्लासरूम को इंटरैक्टिव बना सकते हैं।
सर, आपने इतनी बेशकीमती जानकारी हमारे श्रोताओं को दी। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी श्रोतागण इससे ज़रूर लाभान्वित होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम।